दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपके पास रिमोट होगा, ये जो टीवी का स्मार्ट टीवी का रिमोट होगा, तो इसी रिमोट को आप एज अ कीबोर्ड या फिर ऐसे स्लाइड करके चैनल को ओपन वगैरह कर सकते हो। लेकिन कई बार कई आप माउस की भी ज़रूरत पड़ती है, कुछ ऐसे Jio tv में माउस की भी ज़रूरत पड़ती है, तो इसी रिमोट को एज अ माउस आप यूज़ कर सकते हो। आपको अलग से कोई माउस कनेक्टेड करने की ज़रूरत नहीं है। और साथ साथ में मोबाइल पे भी आप यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो। एक वीडियो आ चुका है मोबाइल से आप माउस कैसे यूज़ कर सकते हो, वो वीडियो भी जाके देख सकते हो। और मोबाइल से आपको नहीं करना एज ए माउस, आपको ये भी रिमोट ही यूज़ करना है। तो ये वीडियो आप पूरा देखना है, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको रिमोट को माउस में कन्वर्ट करना है। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दूं, अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। बहुत सारी वीडियोस टीवी के रिलेटेड और भी बहुत सारी कैटेगरी के वीडियोस आते हैं इस चैनल पे, तो आप जरूर देख सकते हो। तो चलिए अब मेन टॉपिक पे आते हैं, बैक चले आते हैं यहाँ से। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ से मैं थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ। एक आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, सेंड फाइल टू टीवी। एक एप्लीकेशन आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो पहले डाउनलोड कर लीजिए अपने फ़ोन में, और ये एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर सकते हो फ़ोन में और साथ साथ में टीवी में भी इंस्टॉल कर दें, जिससे वही फाइल हम इस टीवी में सेंड करेंगे। दूसरा तरीका आपके पास हो सकता है कि आप पेन ड्राइव का यूज़ करके भी उस फाइल को टीवी में ट्रांसफ़र कर सकते हो। फिलहाल मेरे पास पेन ड्राइव अवेलेबल नहीं है, इस वजह से मैं इस एप्लीकेशन का यूज़ करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, बाकी परमिशन वगैरह जो भी आपको दे रही होगी अननोन सोर्स वाला सब कुछ आपको अलाउ कर देना है। फर्स्ट टाइम यूज़ करते हैं तो परमिशन देनी ज़रूरी है, तभी एप्लीकेशन इस तरह से वर्क करेगी। तो चलिए यहाँ पे मोबाइल पे जाते हैं हम। तो यहाँ पे आप डिस्प्ले पे देख सकते हो मोबाइल का एक मैंने जो आ, मैं एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देखिए सेंड फाइल टू टीवी मैंने मोबाइल में नहीं कर रखा था, लेकिन टीवी में पहले से कर रखा है, या टीवी में आप देख सकते हो, लेकिन मोबाइल में मैंने जस्ट अभी यहाँ पे इंस्टॉल किया है। तो ज़्यादा चार समथिंग चार एम बी की ही एप्लीकेशन है, बड़ी नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप डाउनलोड कर लीजिए इस तरह से, प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। Send file to TV search कीजिए, ये आपको लोगो वगैरह देखना है और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना है। फिलहाल मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया है, तो ओपन पे हम क्लिक करते हैं। बाकी इसमें भी कुछ परमिशन आपको देनी पड़ेगी मोबाइल वर्जन में, बट भी तो यहाँ से इसको स्किप करते हैं और स्किप करने के बाद डन कर लेते हैं। अलाउ करना है और फिर यहाँ पे आपको बैक चले आना, इसमें कुछ चेंजिंग नहीं करनी, बैक चले आना है। अब यहाँ पे सेंड पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे भी मैं भी परमिशन आएगी नहीं आई कोई दिक्कत नहीं है। तो अब वो फाइल आपको डाउनलोड करनी है जो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, वो एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है। तो डाउनलोड करने के बाद आपकी जहाँ पे आपने रखा है वो उस फोल्डर में चले जाना है। तो मैंने वो डाउनलोड करके मूवीज़ वाले में रखा है और यहाँ पे है ये रही एम ए टी वी, तो इसको मैं सेंड कर लेता हूँ इस टीवी में। तो यहाँ पे एम आई टी वी पे जाते हैं और यहाँ पे सेंड हो चुके हैं, वहाँ पे आप देख सकते हो सेंड हो चुके हैं, डिस्प्ले पे भी आप देख सकते हो और यहाँ पे भी सेंड हो चुकी है। तो यहाँ पे जो दो, दो साढ़े दो एम बी की फाइल आ चुकी है, जो ये आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ से आपको इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे इस तरह से ब्लैक आना चाहिए और इंस्टॉल पे क्लिक करना है। और अगर आप फर्स्ट टाइम कोई भी अननोन सोर्स वाली एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो परमिशन यहाँ पे भी देनी पड़ेगी। फिलहाल मैंने पहले से अननोन सोर्स बहुत इंस्टॉल किया तो परमिशन वगैरह नहीं आई, तो डायरेक्ट इंस्टॉल का ऑप्शन आ चुका है। इंस्टॉल का इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं और ये जो M A T V mouse for Android T V open मतलब इंस्टॉल हो चुकी है, डन पे क्लिक करते हैं, बैक चले आते हैं। और कहाँ पे दिखने को मिलेगी वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि अगर आप कई बार क्या होता है ये शो नहीं करती एप्लीकेशन में, तो यहाँ पे तो शो कर रही है mouse for Android TV, but अगर शो नहीं करती यहाँ पे एप्लीकेशन में तो आपको ऊपर जो सेटिंग है यहाँ से सेटिंग में जाना है और यहाँ से ऐप्स वाले में जाइएगा तो यहाँ पे मिल जाएगी आपको, सी ऑल ऐप्स में जाएंगे तो भी मिल जाएगी, शो सिस्टम ऐप्स में जाएंगे, ओके बैक चले आते और यहाँ पे एम ए टी पे होगा, मतलब एम पे ये देखिए यहाँ पे अवेलेबल है। बट अब यहाँ पे मैं आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करके दिखाता हूँ, वहाँ से भी ओपन कर सकते हो, लेकिन मैं अभी ऐप में जाके करता हूँ। और कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ से माउस फॉर एंड्रॉयड टीवी उस पर हम क्लिक करते हैं और इसको ओपन करते हैं। अब ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से दिखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे देखिए अभी रेड कलर का है, नॉट ग्रांटेड, नॉट ग्रांटेड, और यहाँ पे भी no not running, not running आ रहा है। तो इसको अभी ग्रीन में करना है, मतलब रनिंग करना है और यहाँ पे ग्रांटेड करना है। तो ये कैसे करना है, तो यहाँ पे सेटअप परमिशन यहाँ पे भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे एम ए टी पे जाना है और ये जो है अभी इसको ऑन कर देना है इस तरह से। बैक चले आना है, एक ग्रांटेड हो चुका, आप लाइव देख सकते हो। अभी ये जो बाकी करने के लिए आपको यहाँ पे सेटअप परमिशन का ऑप्शन नहीं है, मतलब यहाँ पे काम नहीं करेगा, तो आपको अभी बैक चले आना है और फिर आपको टीवी के सेटिंग में जाना है, यहाँ से ऊपर सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है और अब यहाँ पे आपको डिवाइस प्रेफरेंस में जाना है, नीचे जाना है एसेबिलिटी में, और यहाँ से एसेबिलिटी है और नीचे जाएंगे तो यहाँ से mouse toggle जो ऑफ है उसको ऑन कर देना है इस तरह से, ओके कर देना है, ये ऑन हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हो। एक बार एक आ, यहाँ से आप ये भी देख लीजिए ऐप में जाके कि जो भी परमिशन वगैरह यहाँ पे मैंने दी है वो कंप्लीट है या नहीं। तो ये सब कुछ सी सॉरी यहाँ पे स्पेशल एक्सेस में जाना है, डिस्प्ले ओवर ऐप्स पे जाना है और यहाँ पे आपको एम ए टी वी जो अभी वहाँ पे सेटअप परमिशन पे किया, लेकिन ओके यहाँ पे ऑन है, ये एक बार चेक कर लीजिए, यहाँ से ऑन होना चाहिए, बराबर। तो ये दो चीज़ आपको करनी है, हालांकि वहाँ पे डायरेक्ट ही हो चुका था, हमने किया था सेटअप परमिशन। अब एप्लीकेशन में जाते हैं वापस, यहाँ पे माउस फॉर एंड्रॉयड ओपन करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे ऊपर ग्रांटेड आ चुका है, यहाँ पे भी ग्रांटेड आ चुका है, रनिंग आ चुका है, मतलब कि परमिशन वगैरह सब कंप्लीट ओके हो चुकी है। अब सेटिंग करने के लिए यहाँ पे नीचे आपको जाना है, इस तरह से माउस का नीचे जाना है इस तरह से, और यहाँ पे जो डिटेक्ट लिखा है डिटेक्ट, उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे बीच वाला जो आ, है वहाँ पे मतलब रिमोट का ओके बटन प्रेस करना है, और इसके बाद यहाँ पे थ्री सेकंड कोई भी आप बटन प्रेस कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे अभी बैक कर रहा हूँ, बैक बटन दबा के रखता हूँ तीन सेकंड के लिए, तो वहाँ पे चार आ चुका है और यहाँ पे आपको यस कर देना है। और यस करने के बाद ये डिटेक्ट हो चुका है, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पे माउस आ चुका है यहाँ पे, बट अभी बैक चले आते हैं। अभी क्या करना है, अब देखिए मैं माउस यूज़ करने के लिए क्या करूँगा, यहाँ पे पहले बैक आते हैं, होम पेज पे आते हैं और यहाँ पे होम पेज पे आ चुके हैं। अब होम पेज पे जैसे आए तो अब यहाँ पे जो बैक बटन हमने यूज़ किया था उसको तीन सेकंड तक दबा के रखे, जहाँ पे हमने पहले दबा के रखा था। जो भी बटन आपने दबाया, मैंने बैक दबाया था लेकिन आपने ये कुछ और दबाया है तो वही बटन आप तीन सेकंड तक दबा के रखें। तो यहाँ पे मैं जैसे दबा के रखता हूँ, ऊपर देख लीजिए माउस का आइकन आ चुका है। तो यहाँ पे जैसे हम इस तरह से स्लाइड करते हैं, इस तरह से स्लाइड करते हैं, ये इस तरह से स्लाइड करते हैं और यहाँ पे ईजिली माउस यहाँ पे ऐसे लेफ्ट राइट हो रहा है। तो ये माउस आप इजीली इस तरह से यूज़ कर सकते हो। और जैसे यहाँ पे जैसे कि यूट्यूब पे जाना है तो यहाँ पे ला के आप बीच वाला आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यूट्यूब पे जो सेलेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे देखिए यूट्यूब सेलेक्ट हो चुका है और बीच में ओके कर देगा, ठीक है। तो यूट्यूब ओपन हो जाएगा। जैसे कि मैं एक बैक चले आता हूँ एक बार फिर से, यहाँ से बैक बैक चले आते हैं। इसको बंद करना है तो यहाँ पे तीन सेकंड और दबाइए, बैक चले आएंगे, आ, मतलब बंद हो जाएगा। फिर से तीन सेकंड आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ ओपन हो जाएगा। तो अब देखिए अगर मोर ऐप्स में जाना है, थ्री डॉट पे जाना है तो यहाँ पे जाके इस तरह सेलेक्ट कर लीजिए, ओके कर लीजिए, ये मतलब एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। तो ये ऐसे jio tv में देखिए बहुत सारे फ्रेंड को jio tv में दिक्कत आ रही है। हालांकि jio tv अभी कुछ प्रॉब्लम आ रही है jio tv में, तो वो क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बताऊंगा। बट यहाँ पे मैं jio tv को पहले तीन सेकंड इसको ऑफ कर लीजिए इस तरह से, और नीचे jio tv हमारे यहाँ पे इसको ओपन कर लेना है। एक प्रॉब्लम जो आ रही है अभी दिखा भी देते हैं, ठीक है, इस वीडियो में। तो अभी तीन सेकंड के लिए इस ओपन कर लेते हैं माउस को इस तरह से, और यहाँ पे जी सिनेमा एच डी ये स्पॉट वाले कर लेते हैं और यहाँ पे बीच में ओके कर लेते हैं और ये ओपन हो जाएगी। तो मतलब jio tv के लिए तो यूज़ होता है, लेकिन jio tv में प्रॉब्लम क्या आ रही है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाले अपडेट नाउ. तो इसका सॉल्यूशन बहुत जल्द आने वाला है। फिलहाल इसको थोड़ा बंद कर लेते हैं इसको। तो माउस का यूज़ मोबाइल रिमोट से ही कर सकते हैं, jio tv के लिए बेस्ट रहेगा, लेकिन jio tv में जो प्रॉब्लम आ रही है वो बहुत सॉल्यूशन बहुत जल्द सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ये था आज के इस वीडियो में, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आए लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो thanks for watching, bye.